बीती रात जमू नेशनल हाईवे पर एक कार और पशु की भढ़न्त में काट चालक की मौत हो गई हाजसे में बाहन पूरी तरह से शतिग्रत हो गया जानकारी देते हुए मृत्तक के परिवार जनक ने बताया कि बीती रात उनका बेटा पठानकोट से वापस कठवा लोट रहा था परन्तु अचानक गाड़ी के सामने गाएं आने से गाड़ी की भढ़न्त हो गई जस दुरान मौके पर ही उनके बेटे की मौत हो गई जसके चलते उन्होंने प्रशासन से अबारा पश्रों की बढ़ती गिंती की और ध्यान देने की अपील की है तांकि ऐसी घटनाओं से बचा जा सके अब तो पहलो ता मैं देशना चांगा ते राती बहुत ही एक दुखता ही कटना हुई है मेरा पती जजो की कटूए तो सी राती अपनी बेटी ता पता लाया के बापस कटूए जा रिया थी MSP दे सामने एक गाई उदे अगी आई है जिदे नाल एक गड़ी बज़ी है और नाल ये गड़ी पल्ट गई है पल्टल तो बादे जाके उदे एक गाड़र लगा दा थी उदे नाल बज़ी है ते मौके ते ही इस मुर्दी डेथ हो गी है मैं बड़ी अफसोस दे नाल कहना कि बड़ी संस्ता बहुत सारी लोगा ने रोला पाया है कि ये जिदे पच्छून है ये अवारा गलियां चे चड़कां ते कुम देना है जिदे नाल सारे कामजेर डिस्टर्ब हो रही है एजिदी मौत हो ये नौ जुआन मुड़ा थी अले पिंच ताली साल था सेंड नहीं हो पा रही है इन्हीं दुखदाई करना है मैं पच्छासे ना के मांग करना कि डीपली ये बारे विचार करना कोई बड़ा बड़ा काम नहीं असानी नाले सारा कंट्रॉल काक्टक देना मैं SDM साहब, DC साहब, SSP साहब, साड़े मेर, पनलालपा, डियाजी, ML साहब सब अगे अपनी रुकेस्ट करना कि पलीज डीपली ये नो देखन और बहुत जल्दी एते कंट्रॉल करना जाची था